नमस्कार साथियों, आज हम इस वीडियो लेक्चर में डिस्कस करेंगे Foundation Course यानी आधार पाठ्यक्रम का एक जो फोर्थ पेपर है योग और ध्यान, योग एंड ध्यान, उसकी यूनिट फर्स्ट है और इसकी फर्स्ट यूनिट का जो थर्ड लेक्चर हम लेके आए हैं, यानी कि सेकंड टॉपिक है किंतु लेक्चर थर्ड है, योग इसकी उत्पत्ति, इतिहास और उसके विकास के बारे में। जैसे हमारी फर्स्ट यूनिट कंप्लीट हो जाएगी, यानी इसके टोटल हम सात लेक्चर लेके आएंगे। सात लेक्चर के बाद में जब आठवां लेक्चर इसका आएगा तो उसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन लगभग 150 से 200 क्वेश्चन हम आप लोगों को लेकर लेकर आएंगे। आप लोग उनको सॉल्व करिएगा, उसके बाद में आपको आसानी से ये पेपर जो है उसकी तैयारी आप लोगों की हो जाएगी। तो आज हम डिस्कस करते हैं यहाँ पर योग, इसकी उत्पत्ति, इतिहास और विकास के बारे में। योग का अर्थ क्या है, द मीनिंग ऑफ योगा। तो योग का अर्थ एकता होता है। यह शब्द सांस्कृतिक है जिसका मतलब जुड़ना होता है। इसे आम जीवन में लोग शामिल करते हैं ताकि वह अपने जीवन को मानसिक, शारीरिक और भावनात्मक तौर पर बेहतर बना सके। योग को एक साधन के तौर पर भी देखा जाता है जिससे शरीर और मन की भावनाओं को आसानी से संतुलित किया जा सकता है। योग हमारे शरीर को अंदर से ही नहीं बल्कि बाहर से भी कई लाभ पहुंचाता है। यहाँ पर आप इसको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में देखेंगे। मैं सिर्फ यहाँ पर हिंदी लैंग्वेज का प्रोनाउंसिएशन कर रहा हूँ और यदि आपका इंग्लिश मीडियम है तो आप इंग्लिश मीडियम में वीडियो को रोककर नोट डाउन कर सकते हैं, क्योंकि स्टूडेंट्स के, मेरे साथियों के कमेंट्स मेरे पास में आए, विद्यार्थियों के कमेंट आए कि सर इसको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में लेकर आए, इसलिए हमने इसको दोनों लैंग्वेज में लेकर आए हैं। योग की उत्पत्ति और उसका इतिहास की तरफ चलते हैं। Origin and history of yoga. ऐसा कहा जाता है कि योग की शुरुआत सभ्यता काल और पौराणिक काल से ही हो चुकी थी। भगवान शिव और को योग का सबसे पहला गुरु माना जाता है। इस पॉइंट्स को आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। क्या कहा कि भगवान शिव को योग का सबसे पहला क्या माना जाता है? गुरु माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि योग करीब 2700 बीसी साल पहले हिंदू घाटी सभ्यता की अमर देन कही जाती है। मानवीय मूल्य योग साधना की आधारभूत पहचान रही है। योग में शिव को पहले योगी या आदि योगी तथा पहले गुरु या आदि गुरु के रूप में माना जाता है। तो भगवान शिव को किस रूप में माना जाता है? तो उनको आदि योगी के रूप में माना जाता है। और भगवान शिव को ही किसका गुरु कहा जाता है? तो योग का गुरु किसे कहा गया है? भगवान शिव को कहा गया है।
हिंदू घाटी सभ्यता के ऐसे कई प्रमाण और जीवाश्म हैं जिसमें योग साधना और उसकी मौजूदगी को दर्शाया गया है। इसमें यह साफ पता चलता है कि प्राचीन भारत में ही योग की मौजूदगी थी। लैंगिक चिन्ह और देवी देवताओं के मूर्ति की बनावट उस वक्त योग तंत्र को दर्शाते हैं। तो जो मूर्ति की अलग अलग बनावट है वो किसको दर्शाती है? तो हम कह सकते हैं वो योग तंत्र को दर्शाती है, यानी योग सिस्टम को वो डेवलप करती है। योग शब्द की उत्पत्ति संस्कृत शब्द के वाई यू जे से हुई है, जिसका मतलब है जे से ज्वाइन यानी जोड़ना, वाई से वाई से योग यानी मिलाना और यू से यूनाइटेड मतलब एक साथ। योग शास्त्रों के मुताबिक योग का मानव के मस्तिष्क और शरीर के बीच वैसा सीधा संबंध है जैसा कि मानव की मानव की प्रकृति से है, जैसा मानव का प्रकृति से है। तो ध्यान रखना, योग शब्द कहाँ से आया है? तो योग शब्द संस्कृत के यूज शब्द से आया है। इसके अलग अलग मीनिंग क्या है? तो अभी हमने कहा जे से ज्वाइन करना, ठीक है, यानी जुड़ना, जुड़ना लिखा है इसको जुड़ना कर लेना। वाई से योग यानी मिलाना और यू से यूनाइटेड मतलब एक साथ, ये इसके अर्थ हैं। योग का मकसद आत्मज्ञान और सभी तरह की शारीरिक परेशानियों से पार पाना है। यह विश्व का सबसे पुराना विज्ञान है जिसकी उत्पत्ति भारत से ही हुई है। योग शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य को बनाए रखने में बेहद महत्वपूर्ण है। इसके साथ ही आध्यात्मिक विकास से भी योग का खास स्थान है। योग की उत्पत्ति सर्वप्रथम भारत से ही हुई है। आपसे पूछा जाए कि योग की उत्पत्ति कहाँ हुई है, तो योग की उत्पत्ति सर्वप्रथम भारत से हुई है। इसके बाद यह दुनिया के अन्य देशों में लोकप्रिय हुआ है। योग की बात होती है तो पतंजलि का नाम प्रमुख रूप से आता है। ऐसा क्यों? क्योंकि पतंजलि पहले एक एक मात्र ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने योग को आस्था, अंधविश्वास और धर्म से बाहर निकालकर एक सुव्यवस्थित रूप दिया था। योग भारत की प्राचीन परंपरा का एक अमूल्य उपहार है जो न केवल देश में बल्कि एशिया, मध्य पूर्व, उत्तरी अमेरिका और दक्षिण अमेरिका सहित विश्व के अलग अलग भागों में फैला हुआ है। तो सबसे पहले कहें तो योग की उत्पत्ति कौन से देश से हुई है? तो योग की उत्पत्ति भारत से मानी जाती है। योग के को सबसे ज़्यादा फेमस किसने किया है? तो पतंजलि ने सबसे ज़्यादा इसको फेमस किया है। योग की सब योग की खोज कब हुई है, इसकी कोई लिखित जानकारी या सच तो किसी के पास है ही नहीं, लेकिन ऐसा माना जाता है कि योग की शुरुआत हमारे देश यानी भारत से हुई है। भारतीय ऋषि पतंजलि द्वारा योग दर्शन को लिखे गए कम से कम 2000 साल बीत चुके हैं, जिसमें आप अपनी भावनाओं पर नियंत्रण कर सकते हैं और इसे ही योग की गाइड मानी जाती है। योग सूत्र योग का सबसे पहले लिखित रिकॉर्ड है, जो यह सबसे पुराने ग्रंथों में से एक है। तो सबसे पुराना लिखित रिकॉर्ड या ग्रंथ कौन सा है? तो यहाँ पर लिखा हुआ योग सत्र, ध्यान रखिएगा इसको। आगे चलते हैं, योग की उत्पत्ति, इतिहास और विकास के बारे में बात कर रहे हैं हम लोग। वैदिक परंपरा में शास्त्रीय योग शामिल है। पतंजलि केवल शिक्षा के संकलन करता थे। पतंजलि से पहले महाभारत, उपनिषदों तथा पुराण जैसे साहित्यों में पतंजलि योग के सभी पहलुओं को शामिल करने वाली योग शिक्षाएं दी गई। कहा जाता है कि योग प्रणाली हिरण्यगर्भ द्वारा बनाई गई है, जो ब्रह्मांड के विकासवादी एवं रचनात्मक शक्ति के प्रतिनिधित्व करते थे। योग को, योगा को या योग को ऋग्वेद में भी पाया जाता है। तो योग शब्द का उल्लेख कौन से वेद में होता है? तो चारों वेदों में से सबसे ज़्यादा ऋग्वेद में ऋग्वेद में योग शब्द का उल्लेख होता है, जो सबसे प्राचीन वैदिक पाठ है। हमारे मन के अंतर्दृष्टि और वास्तविक या सत्य के प्रकाश से जोड़ने की बात करता है। यज्ञ, वल्लक्य, जैगीषव्य तथा वशिष्ठ जैसे विभिन्न प्रसिद्ध वैदिक ऋषि प्राचीन योग शिक्षक थे। योगियों में सबसे महान कृष्ण स्वयं को योगेश्वर कृष्ण कहते हैं, क्योंकि अब यदि आप गीता पढ़ते हैं तो गीता में कृष्ण को योगेश्वर कृष्ण भी कहा गया है, जो भगवत गीता के प्रतिपादक हैं, जिसे योग शास्त्र भी कहते हैं। एवं यह योग पर लिखी गई एक सबसे आधारित आधिकारिक पुस्तक के रूप में जानी जा सकती है। सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान योग की उत्पत्ति। योग का अभ्यास 3000 ईसा पूर्व में भी किया गया था, किंतु सिंधु घाटी सभ्यता के स्थानों में मिली पत्थर की मूर्तियां जिसमें व्यक्ति को योग की स्थिति में दिखाया गया है। यानी आपसे पूछा जाए कि कौन सी सभ्यता में व्यक्तियों को या मूर्तियों को योग के रूप में दर्शाया गया है, तो सिंधु घाटी सभ्यता में दर्शाया गया है। इस बात की पुष्टि करते हैं कि आसन व प्रणाम शब्द योग शरीर में उपयोग का संकेत देते हैं। ध्यान के अतिरिक्त प्रार्थना, आसन व अन्य मुद्राओं में शामिल विकसित किया गया है। एक व्यक्ति के व्यक्तित्व के शारीरिक ध्यान परंत अंगों के विकास में यह बहुत लाभदायक है। भारत में उच्च आध्यात्मिक उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए योग दीर्घ अवधि से मानव गतिविधियों में भाग रहा है।
योग के इतिहास में निम्नलिखित पांच भागों में विभाजित किया है। इन पांचों को आपको याद करना है। पहला वैदिक पीरियड, दूसरा पूर्व शास्त्रीय काल प्री क्लासिकल पीरियड, तीसरा क्लासिकल पीरियड, चौथा मध्यकालीन समय में योग, योगा इन मेडिटेटिव टाइम्स, और आधुनिक समय में योग यानी योग इन मॉडर्न टाइम्स। वैदिक काल, वैदिक काल की हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं, बात करते हैं। वैदिक पीरियड, हमारे वेद विश्व का सबसे प्राचीनतम ग्रंथों में गिने जाते हैं। हमारे चार वेद हैं, चारों वेदों को विश्व के सबसे प्राचीनतम ग्रंथों में गुना गिना जाता है। वेद एक संस्कृत शब्द है जो वेद शब्द से लिया गया है। इसका अर्थ ज्ञान होता है, इसलिए वेद का अर्थ बुद्धिमत्ता या ज्ञान है। ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद चार वेदों के नाम हैं। वैदिक काल से ही ध्यान को ब्रह्मांड से ज्ञान या रहस्य उद्घाटन करने एवं उच्च सिद्धि प्राप्त करने का एक साधन माना गया है। वैदिक काल में तीन योग शामिल थे। पहला मंत्र योग, मन को परिवर्तित करने के लिए इस योग को मंत्र एक उपकरण है। जो हम मंत्रों का उच्चारण करते हैं वो किस में आता है? मंत्र योग में करते हैं। जैसे हमने गायत्री मंत्र का यदि वाचन किया है, पठन किया है, तो उसको हम किस में करते हैं? हम ध्यान मुद्रा में करते हैं। दूसरा होता है प्राण योग। प्राण योग में आठ अंगों का एक प्राण योग है। प्राण को मूल रचनात्मक शक्ति के साथ साथ मूल जीवन शक्ति भी माना गया है। और तीसरा योग माना गया है ध्यान योग। ध्यान शब्द मूल शब्द धी से बना है, जिसका अर्थ बुद्धि या ज्ञान, अर्थात धी मन मानस के आंतरिक एवं उच्च भाग है जो हमें परम सत्य का अनुभव करने की अनुमति प्रदान करता है। तो तीन हमने योग पढ़े यहाँ पर, किसके अनुसार हम यहाँ पर बात कर रहे हैं? वेद के अनुसार या वैदिक काल के अनुसार। एक मंत्र योग, प्राण योग और ध्यान योग। अगला आता है पीरियड, अगला जो समय आता है वो पूर्व शास्त्रीय काल आता है। भगवत गीता सबसे महत्वपूर्ण योग शास्त्रों में से एक है। तीन प्रमुख मार्ग है योग के जो श्रेष्ठ के साथ संबंध विकसित करने की ओर ले जाते हैं। भगवत गीता अनुसार ये मार्ग इस प्रकार है। कौन कौन से मार्ग है? तो यहाँ पर कहा गया है एक कर्म योगा, पूर्ण क्रियाओं का योग, दूसरा भक्ति योग और तीसरा ज्ञान योग। तो गीता में तीन योग की बात हुई है, कर्म योग, भक्ति योग और ज्ञान योग। तो इसमें कहा गया है कर्म योग क्या है? तो कर्म योग है sum of the complete action, bhakti yog yoga of the complete devotions, और ज्ञान योग तो the yoga of perfect knowledge. Bhagavad Gita के अठारहवें अध्याय तथा प्रत्येक अध्याय को योग के रूप में जाना जाता है। मार्ग को प्रकट करता है। भगवत गीता के मानव अस्तित्व के उद्देश्य आत्मा की है। प्रत्येक अध्याय में एक अति विशिष्ट योग जो कि परम सत्य को प्राप्त करने की अमरता तथा सर्वोच्चता के साथ हमारे अनंत संबंधों को संबोधित करता है। यह ज्ञान सार्वभौमिक है तथा हमसे प्रत्येक के लिए लागू होता है। शास्त्रीय काल, योग सूत्र पतंजलि द्वारा शास्त्रीय काल के दौरान लिखा गया है, जो लगभग दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व माना जाता है। योग सूत्र योग दर्शन का मूल ग्रंथ है। इसे उन्नीस वन नाइन्टी फाइव सूत्रे जो मानव जीवन को लक्ष्य तक पहुंचाने के लिए आठ अंगों का वर्णन करता है एवं मानव जीवन को जन्म व मृत्यु के बंधनों से मुक्त करता है। इसे राजयोग का अष्टांग योग या इच्छा शक्ति योग के रूप में भी जाना जाता है। गौतम बुद्ध भी इसी काल के मुनि थे जिन्होंने हमें ध्यान पर बल देने वाले अष्टांगिक मार्ग की शिक्षा दी थी। विपश्यना भारत के सर्वाधिक प्राचीन ध्यान तकनीकों में से एक ही, जो मानवता के लिए लंबे समय से खोया हुआ है। इसे 2500 वर्ष पूर्व गौतम बुद्ध द्वारा पुनर्जीवित किया गया था। आगे बात करते हैं विपश्यना शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है वस्तुओं को उसी रूप में देखना जिस रूप में वे हैं। यह आत्मा निरीक्षण के माध्यम आत्मशुद्धि की एक विधि है। इसके लिए व्यक्ति को अपने प्राकृतिक श्वसन पर नजर रखने की आवश्यकता होती है ताकि विचलित हुए बिना अपने मस्तिष्क को ध्यान पर केंद्रित कर सके। प्राकृतिक सांस की निगरानी तथा मन को अधिक ध्यान के साथ एकाग्र करने से प्रारंभ होता है। जैन धर्म में अहिंसा, प्रत्याहार तथा चिंतन योग के मूलभूत पहलू है। अगला है मध्यकालीन या मध्ययुगीन काल। बुद्ध ने संपूर्ण उपमहाद्वीप में ध्यान को लोकप्रिय बनाया था, हालांकि इस बात पर लोगों की असहमति है। ध्यान के साथ आध्यात्मिक गतिविधियों को तुरंत प्रारंभ करना असंभव है, क्योंकि पहले स्वयं को ध्यान के लिए तैयार करना होता है। जब छठी शताब्दी ईसा पूर्व बौद्ध धर्म की शक्ति क्षीण होने लगी तो मत्स्येंद्रनाथ और गोरखनाथ जैसे महान योगी इस व्यवस्था को शुद्ध करने के लिए निकल पड़े। इस दौरान हठ योग पर विभिन्न ग्रंथ लिखे गए थे। आगे चलते हैं। स्वराम द्वारा लिखित हठ योग प्रदीपिका, ध्यान रखना इस पुस्तक का नाम। स्वाताराम द्वारा लिखित हठ योग प्रदीपिका, घेरंड संहिता, श्रीनिवास योगी द्वारा रचित हठ रत्नावली जो योग के साथ आयुर्वेदिक पर भी चर्चा करती है। ये जो इसमें नाम लिखे हुए हैं योग प्रतिपादिका और हठ रत्नावली एक किसने लिखी, ये जरूर आप याद रखना। शिव संहिता नित्यनाथ द्वारा रचित सिद्धि सिद्धांत विधि तथा अन्य इस अवधि के दौरान लिखे गए प्रमुख ग्रंथ है। तो इस लाइन में जो बताए गए हैं किस किस ने क्या क्या लिखा है, इनको आप लोग नोट कर लेना। ऐसा माना जाता है कि गुरु गोरखनाथ नाथ संप्रदाय के संस्थापक थे तथा नौ नाथों तथा 84 यानी चौरासी सिद्धियों के यौगिक अभिव्यक्तियों के रूप में विश्व भर में योग एवं ध्यान के संदेश का प्रचार करने के लिए बनाया गया था।
इन योगियों ने मानव जाति को समाधि की शिक्षा दी थी। गौरव, गोरख संहिता, गोरख गीता तथा योग चिंतामणि उनमें से उनकी पुस्तकें हैं, जिनके विषय के द्वारा दावा किया गया है। इनकी रचना गुरु गोरखनाथ द्वारा की गई थी। तो ध्यान रखें, गुरु गोरखनाथ द्वारा किस किस की रचना की गई थी, तो हमने ऊपर बताया गोरख संहिता, गोरख गीता और योग चिंतामणि। इसकी रचना किसने करी थी? गुरु गोरखनाथ ने करी थी। ध्यान रखिएगा, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। आधुनिक समय में योग, पूर्ण योग का एकात्मक योग की स्थापना श्री अरविंदो ने की थी। ध्यान रखना, आधुनिक समय में किसने स्थापना की? तो अरविंदो ने की थी। श्री अरविंदो ने ईश्वर के प्रति समर्पण तथा व्यक्तित्व के अस्तित्व को परिवर्तित करने के लिए देवीय शक्ति के लिए अपने दिल को खोलने पर बल दिया था। श्री रामकृष्ण परमहंस ने भक्ति योग और ईश्वरीय प्रेम के मार्ग का अनुसरण करते हैं। रामकृष्ण के लिए सभी धर्म मानव मन की कई गुना मांगों को पूरा करने के लिए अपने विविध पहलुओं में भगवान के रहस्य उद्घाटन है। आधुनिक दुनिया में श्री रामकृष्ण का सबसे बड़ा योगदान सभी धर्मों के लिए सद्भाव का उनका संदेश था। तो आधुनिक युग में योग को किसने फैलाया था? तो सबसे पहले श्री अरविंदो ने फैलाया था, उसके बाद रामकृष्ण परमहंस ने उसको फैलाया था। आगे बात करते हैं, स्वामी विवेकानंद ने वेदांत की शिक्षाओं को इस प्रकार संक्षिप्त में प्रस्तुत किया। प्रत्येक आत्मा संभावित रूप से दिव्य है। इसका उद्देश्य प्रकृति को नियंत्रण करके बाहरी और आंतरिक दोनों दिव्यता को अपने भीतर प्रकट करना है। ऐसे या तो काम या पूजा यानी कर्म योग, भक्ति योग, राजयोग, दर्शन यानी ज्ञान योग या एक से अधिक सभी योगों को मुक्त हो जाता है। ये संपूर्ण धर्म सिद्धांत हर धर्मिता अनुष्ठान या किताबें या मंदिर या रूप में केवल गौण विवरण है। आगे चलते हम योग का संक्षिप्त इतिहास की तरफ। भारत में ही नहीं वरन विश्व में प्राचीनतम साहित्यों में, वेदों में सर्वप्रथम योग का संकेत मिलता है। अभी हमने ऊपर भी पढ़ा है, ऋग्वेद में प्रथम नवम मंडल में यह संकेत मिलता है कि प्रारंभ में आर्यगण सांसारिक भोगों में पूर्णतः लीन थे तथा ये लौकिक सुख संपत्ति की कामना के लिए ईश्वर की स्तुति एवं दान एवं यज्ञ आदि कर्म करते थे। वेदों का मुख्य प्रतिपाक विषय ब्रह्म ज्ञान था। इसके अतिरिक्त कर्मकांड ब्रह्म ज्ञान को प्रेरित करने में भी सहायक थे। वैदिक शिक्षा सभी प्रकार के मनुष्यों के लिए उपकारी थी।
उन मनुष्यों के लिए भी जो कि अति मलिन अंतःकरण वाले थे तथा जो सांसारिक बंधनों से बंधे हुए थे, उन मलिन चित्त व ज्ञान का उदय नहीं हो सकता था। उनके चित्त की शुद्धि के लिए कर्मकांड पर आधारित यज्ञ, जप, दान आदि कर्म आदि बताए गए थे। चित्त की शुद्धि के बाद जब उनमें ज्ञान ग्रहण करने की योग्यता उत्पन्न हो गई, तब उन्हें कर्मकांड से हटाकर परमात्मा स्वरूप में लगा दिया गया, जिसका स्पष्ट संकेत ऋचा में मिलता है। ऋचो अक्षरे परमे व्योम समासते, ये ऋग्वेद का एक श्लोक है। अर्थात जिसे ब्रह्मा कहते हैं, जिसका अधिष्ठान परम व्योम है, इसी में वेदों की ऋचा है एवं विश्व की समस्त देवों का निवास है। जिस ब्रह्म तत्व को नहीं जानते उसके लिए शाब्दात्मिक ऋचाएं निष्प्रयोज है। जो उस अक्षर ब्रह्म को जान जानता है वही ब्रह्म संबंधित चर्चाओं के स्थान पाने योग्य हैं। वेदों के प्रतिपाद विषय ब्रह्म ज्ञान में ही है तथा ब्रह्म ज्ञानी व्यक्ति ही वेद ज्ञानी हो सकता है। इस प्रकार कहा जा सकता है कि योग विद्या कहाँ से प्रारंभ हुई? वेदों से प्रारंभ हुई। स्टूडेंट्स, साथियों, ये वीडियो मात्र अभी दो से तीन मिनट का बचा हुआ है। इसमें बहुत आगे अच्छी अच्छी बातें आ रही आएगी, जिसमें हम ये कह सकते हैं कि वहाँ से डेफिनेटली क्वेश्चन आप लोगों के आएंगे। तो आगे वीडियो में बने रहे हमारे साथ में, मुश्किल से चार मिनट के लिए। कुछ विद्वानों का मत है तथा आधुनिक शोधों से स्पष्ट हुआ है कि योग सिंधुकालीन सभ्यता से प्रारंभ हुआ है। पुरातात्विकों में कुछ समय पहले मोहनजोदड़ो आदि धार्मिक अवशेष प्राप्त हुए, उनमें नौ देवताओं की मूर्तियां मिली है, वो त्रिमुखी थी तथा वह एक योग मुद्रा में बैठे हुए थे। ऐसा प्रतीत होता है कि सैंधवकालीन सभ्यता में यौगिक विचार धारा का प्रचलन उस समय में था। आधुनिक शोधों से पता चलता है कि सिंधु सभ्यता वैदिक सभ्यता के पश्चात वैदिक मूलतः सभ्यता है। यह सभ्यता भारतीय संस्कृति की प्रबल विशेषता लिए हुए संस्कृति थी, जो कि मिश्रित संस्कृति से युक्त थी। अब योग का उद्भव कहाँ से हुआ है, वहाँ पर आ जाते हैं। योग अति प्राचीनतम विज्ञान है। वेद काल से लेकर आधुनिक काल तक सभी ऋषि, संतों, विद्वानों, साहित्यकारों, मनोविज्ञानों आदि योग की महिमा को मानते हैं। विभिन्न प्राचीन साहित्यों के योग का प्रथम वक्ता के संदर्भ में निम्नलिखित वर्णन मिलता है। योग के प्राचीन वक्ता का श्रेय हिरण्यगर्भ को दिया गया है। ये महत्वपूर्ण बात है जो हमें नोट करना है। विभिन्न आर्य ग्रंथों में हिरण्यगर्भ का वर्णन इस प्रकार किया गया है। विभिन्न आर्ष ग्रंथों में क्या किया गया है आगे देखते हैं। यज्ञ वल्लिक स्मृति के अनुसार हिरण्यगर्भो योगस्य वक्ता नान्य पुरातनः। ये याज्ञवल्क्य स्मृति के अनुसार लाइन है। ये कभी परीक्षा में आपके आ जाए तो ये लाइन कहाँ से ली गई है? तो याज्ञवल्क्य स्मृति के अनुसार ली गई है। दूसरी लाइन आ रही है, हिरण्यगर्भ योग के आदि वक्ता आदि वक्ता है या अन्य कोई नहीं। महाभारत में योग के आदि वक्ता हिरण्यगर्भ का वर्णन इस सूक्ति में ज्ञात होता है। महाभारत में क्या लिखा हुआ? सांख्यस्य वक्ता कपिल परमर्षि स उच्यते, हिरण्यगर्भो योगस्थ वक्ता नान्य पुरातन। अर्थात सांख्य के वक्ता परम ऋषि कपिल कहे गए हैं और योग के प्राचीन वक्ता हिरण्यगर्भ कहे गए हैं। तो योग के प्राचीन वक्ता कौन है? हिरण्यगर्भ कहेंगे। अद्भुत रामायण में तो स्पष्ट हिरण्यगर्भ को जगत की अंतरात्मा बताया गया है। क्या कहा गया है? हिरण्यगर्भो जगत तंत्र आत्मा, यानी अद्भुत रामायण में ये सेंटेंस लिखे हुए। ये जो हम सेंटेंस बता रहे हैं ना, ये आप नोट डाउन कर लीजिए और याद करिएगा, ठीक है। हमने पहला बताया याज्ञवल्क्य की स्मृति के अनुसार महाभारत में योग के बारे में बताया गया, अद्भुत रामायण में बताया गया है। आगे हिरण्यगर्भ का ब्रह्म रूप में वेदों में उल्लेख मिलता है। वेदों में क्या उल्लेख है? हिरण्यगर्भ समवर्तताग्रे भूतस्य जात पतिरेके आसीतः सदाद्रा पृथ्व्यो धामुतेतम कस्मे देवाय द्वितिशत विधेम। ये श्लोक ऋग्वेद से लिया गया है। अर्थात सर्वप्रथम हिरण्यगर्भ की ही उत्पन्न हुए जो संपूर्ण विश्व के एकमात्र पति है, जिन्होंने स्वर्ग और पृथ्वी का आधार किया है, को आधार किया है। उन प्रजापति देव को हम हृदय द्वारा पूजन करते हैं। इस प्रकार प्राचीनतम वेद भी हिरण्यगर्भ योग के प्रवक्ता माने जाते हैं। ये जो श्लोक है ये कहाँ से लिया गया? ऋग्वेद के श्लोक का है। जब उपरोक्त साक्ष्य को पढ़कर यह प्रश्न मन में उठता है कि हिरण्यगर्भ से क्या आश्रय है और हिरण्यगर्भ कौन थे, तो हिरण्यगर्भ दो शब्द हिरण्य और गर्भ से मिलकर बना है। क्या है? स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है। हिरण्यगर्भ, हिरण्य मतलब स्वर्ण बाण और गर्भ मतलब उत्पत्ति का स्थान। हम लोग जानते हैं गर्भ का मतलब उत्पत्ति का स्थान। हिरण्य से तात्पर्य स्वर्ण भांड से और गर्भ से तात्पर्य उत्पत्ति स्थान से। अतः हिरण्यगर्भ को सोने के अंडे से निकला हुआ चौमुखी ब्रह्मा माना जाता है। योग के आदि वक्ता हिरण्यगर्भ माने गए हैं। व्यक्ति रूप में संहिता काल में वे मंत्र दष्ट ऋषि थे, तो वहीं इसे बारे में अभी विचार किया जाता है। यक्ष वक्ष यज्ञवक्त तथा व्यास रीति द्वारा रचित हिरण्यगर्भ कौन है? सामान्य सात हिरण्यगर्भों का वर्णन आता है जो निम्न है। पहले हिरण्यगर्भ थे सूर्य, उसमें सूर्य में भी दो है, तत्व रूप में और ऋषि रूप में। सूर्य को तत्व रूप में भी पूजा जाता है और ऋषि रूप में भी पूजा जाता है। दूसरे हिरण्यगर्भ बुद्धि या महत्व, तीसरे हिरण्यगर्भ आचार्य हिरण्यगर्भ, चौथे हिरण्यगर्भ शिव के शिष्य, पांचवें ऊर्जा ऋषि के पिता, छठे हिरण्यगर्भ ऋषि परमश्रेष्ठ प्रजापति के पुत्र और सातवें हिरण्यगर्भ कौन रहे? प्रजापति ब्रह्मा जी रहे हैं। तो इस प्रकार से ये सात प्रकार के हिरण्यगर्भ का वर्णन देखने को मिलता है। तो ये तो हमारी बात हुई सेकंड जो टॉपिक हमारे सिलेबस में दिया उसके बारे में, और इसके कुछ ऑब्जेक्टिव हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। योग के आदिवक्ता कौन है? तो अभी हमने पढ़ा लास्ट में आके हिरण्यगर्भ। षट दर्शनों की संख्या कितनी है? तो नाम से स्पष्ट, षट, षट का मतलब छः, छः है। सातवें हिरण्यगर्भ कौन थे? तो अभी हमने प्रजा प्रजापति ब्रह्मा सातवें हिरण्यगर्भ कहे जाते हैं। आधुनिक काल का आरंभ कब हुआ? तो 19वीं शताब्दी में आधुनिक काल का आरंभ हुआ। कुछ क्वेश्चन की ओर चलते हैं। प्राचीन समय में कितने हिरण्यगर्भ के नामों की चर्चा हुई थी? तभी हमने कहा सात चर्चा हुई थी, सात प्रकार के। किस उपनिषद में चौथे हिरण्यगर्भ का नाम स्पष्ट होता है? योग शिखोपनिषद में मिलता है। चित्त की कितनी वृत्तियां हैं? तो ध्यान रखना चित्त की पांच वृत्तियां हैं। श्यामाचरण लाहिड़ी किसके शिष्य थे? तो परमहंस योगानंद के शिष्य थे। तो ये जो पूरे इस वीडियो का जो मटेरियल है वो हमने कहाँ कहाँ से उपलब्ध आप लोगों के लिए करवाए, तो उसके रेफरेंस से गीता प्रेस गोरखपुर की किताब योगांक, स्वामी विज्ञानंद सरस्वती योग विज्ञान, योग निकेतन ट्रस्ट ऋषिकेश, श्री राम शर्मा आचार्य की साधना पद्धति का ज्ञान विज्ञान, अखंड ज्योति संस्थान मथुरा, डॉक्टर कामाख्या कुमार की योग महाविज्ञान, स्टैंडर्ड पब्लिकेशन नई दिल्ली और उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के जो कुछ नोट्स है वहाँ से पूरा वीडियो लेक्चर आप लोगों के लिए तैयार किया गया था। I hope ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा, तो अपने दोस्तों तक इसको शेयर करना ना भूलें और वीडियो को लाइक अवश्य करें। Thank you students.